नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मैट्रिक व इंटर के टॉपर्स को करेंगे सम्मानित, स्वच्छ स्कूल भी होंगे पुरस्कृत। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जैक, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2020 में राज्य स्तर पर टॉप करने वाले 59 विद्यार्थियों को प्रोत्साहन राशि देकर सम्मानित करने का फैसला लिया है। साथ ही स्वच्छ विद्यालय प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले 119 स्कूलों को भी विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कृत करने का फैसला लिया है। बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सरकार पर साधा निशाना, बोले लालू को राजकीय अतिथि। जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से लालू यादव के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी के आरोप के बाद लालू यादव को जेल में मिल रहे सुविधाओं पर सवाल उठाया गया है। बता दें कि सुशील मोदी ने लालू यादव पर विधायकों को मंत्री बनाने का ऑफर देने का आरोप लगाया है। लालू पर आरोप है कि वह बिहार में नई सरकार को गिराना चाहते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड राज्य में भविष्य में रेल परियोजनाओं के निर्माण और उन पर होने वाले खर्च पर सुझाव देने के लिए विकास आयुक्त की अध्यक्षता में गठित समिति के प्रतिवेदन को मंजूरी दे दी है। बता दें कि इन महत्वपूर्ण रेल परियोजनाओं को केंद्र और राज्य सरकार 50-50% खर्च कर निर्माण करेगी। मैट्रिक और इंटर बोर्ड परीक्षा के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तिथि हुई घोषित। जी हां, जैक बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर बोर्ड परीक्षा सत्र 2020-22 के लिए छात्रों को 2 दिसंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने का समय दिया है। बता दें कि रजिस्ट्रेशन 9वीं और 11वीं के छात्र छात्राओं का होगा। इसी के आधार पर वे 10वीं और 12वीं के बोर्ड परीक्षा के लिए आवेदन कर सकेंगे। जैक सचिव महिप कुमार ने बताया कि 9वीं और 11वीं की 2021 की वार्षिक परीक्षा के लिए भी परीक्षा फॉर्म एक साथ भरा जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने 20% ग्रेस मार्क्स के साथ 8वीं बोर्ड रिजल्ट घोषित कर दिया है। 20% ग्रेस मार्क्स के साथ 8वीं के 40,813 स्टूडेंट कक्षा 9 में प्रमोट कर दिए गए हैं। बता दें कि जैक द्वारा जारी रिजल्ट के अनुसार 42,324 स्टूडेंट असफल हुए थे। इस पर जैक द्वारा 20% ग्रेस मार्क देने के बाद 40,000 स्टूडेंट्स को कक्षा 9 में प्रमोट कर दिया गया है। धान क्रय केंद्र नहीं खुलने से किसानों को हो रही है काफ़ी परेशानी। जी हां, यह मामला रांची जिले के बेड़ो प्रखंड की है। यहां के किसानों में प्रखंड में धान खरीद को लेकर क्रय केंद्र नहीं खुलने से काफ़ी नाराजगी है। किसानों का कहना है कि समय पर क्रय केंद्र नहीं खुलने के कारण हमें अपनी फसल को मजबूरन आधे पौने दाम पर बाजार में बेचना पड़ रहा है।
लातेहार में 87 लाख रुपए की छात्रवृत्ति घोटाले का हुआ खुलासा। लातेहार जिले के महुआटांड़ प्रखंड के 3 विद्यालयों से 808 प्री मैट्रिक अल्पसंख्यक छात्रों के नाम पर फर्जी तरीके से लगभग 87 लाख रुपए की राशि निकाल ली गई है। बता दें कि इस मामले में डीसी अबू इमरान ने त्वरित संज्ञान लेते हुए 3 सदस्यीय जांच कमेटी का गठन कर दिया है। झारखंड पुलिस में साइबर अपराध को रोकने के लिए पुलिस मुख्यालय ने जागरूकता पुस्तक जारी की। जी हां, झारखंड में तेजी से बढ़ रहे साइबर अपराध को रोकने के लिए झारखंड पुलिस अब लोगों को जागरूक करने जा रही है। जागरूकता की इस कड़ी में झारखंड पुलिस मुख्यालय ने 36 पेज की जागरूकता पुस्तिका को जारी किया है। बता दें कि इसमें साइबर क्राइम के वजहों और उसके उपायों की बखूबी जानकारी दी गई है। रिम्स के बगीचे में पेड़ से लटका मिला युवक का शव। जी हां, राजधानी रांची के रिम्स अस्पताल में स्थित बगीचे में पेड़ से लटकता हुआ एक शव बरामद किया गया है। बता दें कि शव एक युवक का है जिसकी उम्र 40 वर्ष बताई जा रही है। पुलिस मामले को आत्महत्या मानकर छानबीन कर रही है। झारखंड पुलिस में टॉप लेवल पर बड़े पैमाने पर बदलाव की हो रही है तैयारी तथा कई अफसरों का होगा प्रमोशन। बता दें कि पुलिस विभाग में फिलहाल कई कैडर पोस्ट रिक्त हैं तथा दूसरी तरफ झारखंड पुलिस के 2 सीनियर ऑफिसर केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे। श्रम कानून के संशोधन के विरोध में देशव्यापी हड़ताल। जी हां, श्रम कानूनों में बदलाव व संशोधनों के विरोध में बुधवार को दर्जनों यूनियनों ने सभा आयोजित कर मजदूरों को हड़ताल में शामिल होने की अपील की है। मजदूर नेताओं ने कहा कि केंद्र सरकार श्रम कानूनों में संशोधन कर मजदूरों का शोषण करना चाहती है, साथ ही बंधुआ मजदूर बनाने में लगी है। बता दें कि बोकारो मजदूर समाज ने 26 नवंबर यानी आज होने वाले देशव्यापी हड़ताल का समर्थन किया है। पूर्व डीजीपी डीके पांडे के पारिवारिक विवाद का हुआ समाधान, सिविल कोर्ट के मध्यस्थता केंद्र में हुआ समझौता। बता दें कि डीजीपी डीके पांडे की बहू रेखा ने अपने पति शुभांकन पांडे, ससुर डीके पांडे और सास पूनम पांडे के खिलाफ महिला थाना में दहेज मांगने और प्रताड़ित करने से संबंधित मामला दर्ज कराया था। पलामू जिले की छतरपुर थाना की पुलिस ने मंगलवार की देर रात राष्ट्रीय राजमार्ग 98 पर दो अलग अलग वाहनों से 69 मवेशियों को जब्त किया है। बता दें कि पशु तस्कर के आरोप में 5 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। बिना हेलमेट बाइक चलाते पकड़ी गई परिवहन मंत्री की बेटी। जी हां, झारखंड के जमशेदपुर में बिना हेलमेट बाइक चलाते राज्य के परिवहन मंत्री चंपई सोरेन की बेटी दुखनी सोरेन को पकड़ लिया गया। इसके विरोध में दुखनी सोरेन गलती कबूल करने के बजाय साकची गोल चक्कर पर धरने पर बैठ गई। साथ ही एसआई अमित नायक पर दुर्व्यवहार का आरोप लगाते हुए उल्टे कार्रवाई की मांग करने लगी।
करोड़ों के चारा घोटाला के मामले में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के भाजपा विधायक को फोन कर प्रलोभन देने पर केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। बुधवार को उन्होंने कहा कि लालू यादव बार बार जेल मैनुअल का उल्लंघन कर रहे हैं, इसलिए उन्हें तिहाड़ जेल शिफ्ट कर देना चाहिए। संक्रमण को देखते हुए गृह मंत्रालय ने जारी की नई गाइडलाइन। जी हां, बढ़ते संक्रमित मरीजों की संख्या को देखते हुए गृह मंत्रालय ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं, जो 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक लागू रहेगी। बता दें कि गृह मंत्रालय ने संक्रमण पर निगरानी, नियंत्रण और सावधानी के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। नए दिशा निर्देशों के अनुसार राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश केवल कंटेनमेंट जोन में नाइट कर्फ्यू जैसी पाबंदियां लगा सकते हैं तथा गृह मंत्रालय के मुताबिक कंटेनमेंट जोन में केवल आवश्यक गतिविधियों की अनुमति दी गई है। बिजली दर बढ़ाने पर जय झारखंड मजदूर समाज ने किया विरोध। जी हां, बीते दिनों जय झारखंड मजदूर समाज में महामंत्री बीके चौधरी की अध्यक्षता में बैठक हुई। इसमें कहा गया कि बोकारो प्रबंधन आवास में बिजली रेट बढ़ाने का मंसूबा पाले बैठी है। इनका कहना है कि 33,000 आवासों में जितना बिजली खपत नहीं हो रहा है, उससे ज़्यादा झुग्गी झोपड़ी, गुमटी दुकानों एवं बाहरी क्षेत्रों में बिजली की खपत हो रही है। बिजली चोरी का हर्जाना आवास में रहने वाले लोगों से वसूला जा रहा है, जिसका यूनियन विरोध करेगा। भीख मांग रही दिव्यांग वृद्धा को सीएम के निर्देश पर मिला आश्रय। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद हरमू रोड रांची में भीख मांगकर जीवन यापन कर रही दिव्यांग महिला को वृद्धा आश्रम में पनाह मिल गया है। बता दें कि मुख्यमंत्री को जानकारी दी गई थी कि हरमू रोड स्थित सहजानंद चौक के पास वृद्ध दिव्यांग महिला घसीटने को मजबूर है, कोई उनकी मदद के लिए आगे नहीं आ रहा है। मामले की जानकारी के बाद मुख्यमंत्री उपायुक्त रांची को वृद्धा को आश्रय गृह में पहुंचाने एवं उनकी देखभाल की उचित व्यवस्था करने का निर्देश दिया था। सरेंडर करने आए साइबर अपराधी को पुलिस गिरफ्त से वकीलों ने छुड़ाया। जी हां, गिरिडीह न्यायालय परिसर में सरेंडर करने पहुंचे साइबर अपराधी गोविंद मंडल को पुलिस ने दबोच लिया। इसके बावजूद पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी। वकीलों ने उसे पुलिस की गिरफ्त से छुड़ा लिया। पुलिस और वकीलों में बहस के बाद साइबर पुलिस को पीछे हटना पड़ा। इसके बाद अधिवक्ताओं ने गोविंद मंडल को अदालत में सरेंडर करवाया।
इसी के साथ खबरों की समाप्ति करते हैं। नमस्कार।